दोस्तों, सर्दियां आते ही एक कॉमन सी बीमारी जिसका सामना हर एक बंदे को करना पड़ता है, चाहे वो बच्चे है, बूढ़ा, जवान, मर्द, औरत, हर एक को इससे बहुत परेशानी होती है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी के बारे में, यानी कि khushk khansi के बारे में। दोस्तों, आपको जब भी खांसी होती है, khushk khansi होती है, तो आपका क्या रिएक्शन होता है? आप भागे दौड़े चले जाते हैं डॉक्टर के पास, और डॉक्टर का आगे से क्या रिएक्शन होता है कि डॉक्टर आपको ढेर सारी दवाइयां दे देता है। ऐसा लगता है कि पेशेंट ने कोई मेडिकल स्टोर ओपन करना है, थैला भर के उसको दवाइयों का दे देते हैं। दोस्तों, अगर आपको मैं यहाँ पे बताऊं कि इस वक्त दुनिया की सबसे बेहतरीन फार्मेसी अगर है तो वो आपके घर का किचन है, तो दोस्तों आप यकीन करेंगे? आपको यकीन करना पड़ेगा कि आपके घर का किचन दुनिया की सबसे बेहतरीन फार्मेसी है आपके लिए। दोस्तों, इसके ऊपर मैं थोड़ा सा आगे चल के बात करूंगा कि कैसे आपका किचन आपके लिए बेहतरीन फार्मेसी का रोल अदा करते हैं। दोस्तों, बढ़ते हैं हम अपने टॉपिक की जानिब के khushk khansi किसे कहते हैं, जिससे बहुत लोग परेशान हैं खांसी वाले मसले को लेके। दोस्तों, खांसी यानी कि khushk khansi होती क्यों है, इसकी वजूहात क्या है, क्या वजह है कि हमें खांसी होती है। दोस्तों, अगर आपको खांसी होती है तो इसका इलाज आप अपने घर में खुद कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अभी तक khushk khansi वाले मसले से मसले को लेकर अगर आप अभी तक परेशान हैं तो ये वीडियो आपके लिए। आज की इस वीडियो को अगर आप एंड तक देखते हैं तो आज की इस वीडियो से आपको फ़ायदा मिलेगा, और आज की इस वीडियो से आप देखेंगे कि कैसे khushk khansi क्या होती है, कि khushk khansi अगर होती है तो उसका इलाज आप अपने घर में ही कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आज की इस वीडियो को आप शुरू से आखिर तक ज़रूर देखेंगे। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है शेफ़ इरफान नवाज़। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा काम कर लें कि हमारे चैनल को आप लोग जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को आप प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो सबसे पहले आप तक नोटिफिकेशन के जरिए जी मेरे यूट्यूब की प्यारी बहन और प्यारे दोस्तों, बात करते हैं सबसे पहले कि खांसी जो है ना, ये होती क्या है, खांसी इसकी क्या डेफिनेशन है। दोस्तों, खांसी जो है ना, वो खांसी होती क्या है, ठीक है, या इसे khushk khansi यानी कि dry cough इसे क्यों कहते हैं। दोस्तों, जब भी आपके गले में कोई चीज़ अंदर चली जाए या फिर कोई चीज़ अंदर पैदा हो जाए जिससे आपको तकलीफ मिले, यहाँ पे आपको प्रॉब्लम आए, ठीक है, जब कोई चीज़ अंदर पैदा हो जाए तो उसे थूक यानी कि म्यूकस कहते हैं, या तो उसे निकालने के लिए एक जिस्म की तरफ से यानी कि बॉडी की तरफ से एक ख़ास रिएक्शन किया जाता है, एक ख़ास अमल किया जाता है। जैसी बात है, यहाँ पे गले में तकलीफ है ना, ठीक है, उस अमल को खांसी बोलते हैं। या ऐसा भी हो सकता है कि आपके जिस्म में यानी कि गले में बाहर से कोई चीज़ अंदर दाखिल हुई है, ठीक है, कोई वायरस कोई डस्ट वगैरह अंदर आई है, तो उसे बाहर निकालने के लिए जिस्म की तरफ से, बॉडी की तरफ से जो अमल होता है, जो हरकत होती है, ठीक है, उसको खांसी बोलते हैं। दोस्तों खांसी की जहाँ पे मैं दो बातें आपके सामने रखूंगा, यानी कि दो तरह की खांसी जो ना आपके सामने रखूंगा, वो कौन सी होती है। दोस्तों देखें, अगर तो आपके गले में यानी अंदर यहाँ पे रेशा बन रहा है, ठीक है, और खांसी करके उसको अगर बाहर निकाला जाए तो उसे फिर प्रोडक्टिव, उसे प्रोडक्टिव कफ बोला बोला जाएगा, ठीक है। यानी कि खांसी हुई है लेकिन प्रोडक्शन के साथ हुई है, यानी कि अंदर से कोई चीज़ बाहर आई है, ठीक है। जब कोई चीज़ बाहर आई है यानी कि बाहर प्रोड्यूस हुई है तो उसे हम लोग प्रोडक्टिव कफ बोलेंगे, ठीक है। अगर दोस्तों हमें खांसी हुई है, खांसी तो हुई है, लेकिन ये दूसरी टर्म्स बता रहा हूँ कि अगर आपको खांसी तो हुई है लेकिन खांसी के साथ कोई चीज़ बाहर नहीं आई है, ठीक है, खाली आपको खांसी हुई है, कोई उसकी यानी आपकी प्रोडक्शन जो है ना बाहर नहीं आई है, उसको हम बोलेंगे नॉन प्रोडक्टिव कफ, ठीक है, जिसे हम सादा ज़बान में अगर बात करें तो उससे हम खुश्क खांसी बोलते हैं। खुश्क खांसी भी की, की भी अब बात करें दोस्तों को, उसकी कई हमारे पास सामने अगर बात करें तो वजूहात हो सकती है, ठीक है। यानी कि जब ये खांसी करते हैं ना, अंदर से कुछ रेशा बाहर नहीं आते तो उसे हम खुश्क खांसी बोल सकते हैं। दोस्तों खुश्क खांसी जो ना एक ऐसी खांसी होती है जिसमें बलगम पैदा नहीं होता, रेशा वगैरह अंदर नहीं बनता है, ठीक है। तो ये बड़ी तकलीफ दे ये खांसी होती है। ये आमतौर पर फ्लू, सर्दी या किसी और वजह से भी हो सकती है, लेकिन ये दमा, एलर्जी और दीगर हालतों में भी आपको ऐसी प्रॉब्लम आपके साथ हो सकती है। ये खुश्क खांसी वाला मसला, खुश्क खांसी वाकई में बहुत यानी कि बहुत बड़ी एक प्रॉब्लम है, बहुत तकलीफ होती है जब भी खुश्क खांसी होती है। लेकिन आप डॉक्टर के पास जब जाते हैं ना, आगे से डॉक्टरों का जो रिएक्शन होता है कि वो ढेर सारी दवाइयाँ आपको दे देते हैं, थैला भर के दे देता है। भाई इन दवाइयों को हमने क्या करना है, इतनी दवाइयों को हमने कोई मेडिकल स्टोर ओपन करना है, इतनी दवाइयाँ डॉक्टर आपको <laughs> दे देता है पेशेंट को। तो बहरहाल दोस्तों, मैं आज की इस वीडियो में अभी हम इस पर बात करेंगे कि आपके घर का किचन आपके लिए एक बेहतरीन फार्मेसी का रोल कैसे कर सकते हैं। दोस्तों बिल्कुल दोस्तों आपको इस चीज़ को मानना पड़ेगा, एग्री करना पड़ेगा कि अगर बेहतरीन फार्मेसी अगर है तो आपके घर का किचन बेहतरीन फार्मेसी है। दोस्तों आपके घर में जो किचन में जो मसाला जाते एक बेहतरीन मेडिसिन्स का काम करते हैं। आपके किचन में जितने भी मसाले बेहतरीन मेडिसिन्स का ये काम करते हैं। दोस्तों चलते हैं आगे कि हम बात करते हैं कि आपने किचन की जो फार्मेसी है, ठीक है, यहाँ पे आप अपनी खांसी का, khushk khansi ka ilaj आप कैसे करेंगे। दोस्तों वैसे तो बहुत से तरीके khansi ka ilaj के लिए, लेकिन मैं आपके सामने सादा से तरीके रखूंगा, सस्ते से रखूंगा। नमक, अदरक, पुदीना, शहद और हल्दी। हर किचन में, हर घर में ये चीज़ दस्तयाब होती है।
यानी कि आसानी के साथ मिल जाती है, ठीक है, इतनी महंगी भी नहीं है, सस्ते दामों में। दोस्तों नमक के साथ आप कैसे अपनी khansi ka ilaj करेंगे, कैसे khushk khansi ka ilaj करेंगे? आपने गर्गल करने हैं, नीम गर्म पानी में नमक डाल के गर्गल करने, यानी कि गरारे करने हैं। डिपेंड करता है कि आपको प्रॉब्लम कितनी है, उस हिसाब से आपने यानी हर घंटे, दो घंटे या तीन घंटे के बाद आपने गर्गल गर्गल करने हैं, गरारे करने हैं, क्योंकि गरारे करने से जो ना गले को आराम मिलता है और ये खांसी की जो शिद्दत होती है ना उसको कम कर देता है। ज़ाहिर सी बात है, तकलीफ़ है ना गले में, जब वो खांसी होती है तो बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है और khushk khansi से तो इंतहाई यहाँ पे तकलीफ़ होती है, अंदर ना बलगम बन रहा होता है ना रेशा बन रहा होता है, खाली खांसी हो रही होती है, ये बहुत प्रॉब्लम होती है। इसके अलावा आप भाप ले सकते हैं, स्टीम यानी कि भाप भी आप ले सकते हैं। तो दोस्तों बात करते हैं कि शहद, अब शहद से आप कैसे इलाज कर सकते हैं? शहद भी बेहतरीन और ये कुदरती है ना, कुदरती एक चीज़ है, ठीक है, कुदरत का एक तोहफा है। और शहद की अगर बात करें दोस्तों, शहद एक कुदरती एंटीबैक्टीरियल और एंटीवायरल होता है और शहद से भी आप इलाज बेहतरीन कर सकते हैं, ये आपके गले को आराम देता है। अगर इसकी बात करूं तो नीम गर्म पानी में आप शहद मिला के उसको भी आप खा या पी सकते हैं। तो इसके अलावा अगर बात करूं दोस्तों, थोड़ा सा आगे चल के मैं आपको एक कहवा बनाने का तरीका बताऊंगा कि आप अपने घर में ना किचन में एक बेहतरीन कहवा तैयार कर सकते हैं जिससे khushk khansi बिल्कुल आपसे दूर भाग जाएगी। दोस्तों बात करते हैं आगे अदरक। अदरक से कैसे आप इलाज कर सकते हैं? दोस्तों अदरक में एंटी सोजिश और एंटी बैक्टीरियल की इसके अंदर एक खुसूसियत मौजूद होती है जो आपकी गले की सोजिश को कम करने और आपकी जो खांसी को जो ना दूर भगाने में ये बहुत इसका अहम रोल होता है। दोस्तों अदरक का एक कहवा तैयार होता है, बेहतरीन कहवा बनता है, मैं उसका भी आपको तरीका बताऊंगा अभी। तो आगे चलते हैं, बात करते हैं हल्दी। दोस्तों हल्दी जो है ना एक बेहतरीन मेडिसिन का काम करती है। सदियों से चलता आया ये हल्दी का इस्तेमाल, तकरीबन हर एक बीमारी में हल्दी का इस्तेमाल ज़रूर करते हैं। इवन के हल्दी के कैप्सूल भी मार्केट में दस्तयाब हैं और बहुत महंगे महंगी इसके कैप्सूल तैयार होते हैं। और हल्दी बेहतरीन मेडिसिन का काम करती हैं, हर एक बीमारी में इसका बहुत ज़बरदस्त रोल है हल्दी का। लेकिन हल्दी आपके पास खालिस होनी चाहिए, दो नंबर हल्दी नहीं होनी चाहिए। और हल्दी से आप क्या कर सकते हो दोस्तों, khushk khansi का अगर मसला है, आपको गले में खांसी है, तो आप दूध गर्म करके उस पर थोड़ी सी हल्दी शामिल करके एक गिलास में वो आप पी सकते हैं। यह भी बेहतरीन ये एक तरीकाकार है। इसके अलावा दोस्तों आप पुदीने का इस्तेमाल कर सकते हैं। पुदीने का आप इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं? पुदीना आप बहुत से तरीके पानी में बॉयल करके इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, कहवा बनाते हैं, ठीक है, ग्रीन टी बनाते हैं, कहवे के अंदर इसको इस्तेमाल कर सकते हैं पुदीने को। इसके अलावा एक कहवा जब आप मैं आप जब इस जिस कहवे का मैं आपको बता रहा हूँ बता रहा था कि कहवा आपने तैयार करना है दोस्तों, आपने करना क्या है, पानी उसी के अंदर आपने अदरक डालनी है, उसी के अंदर आपने अदरक डाल के पहले उसको बॉयल करना है। इतना बॉयल करना है कि उसका पूरा जो ना रिड्यूस हो जाए फ्लेवर, पानी के अंदर आ जाए, पानी का कलर चेंज हो जाए, इतना उसको बॉयल करना है। तो दोस्तों उसके बाद आपने उसी के अंदर अदरक तो आपने शामिल की हुई है ना, उसके बाद आपने उसके अंदर लेमन और हनी उसके अंदर यानी कि शहद का इस्तेमाल करना है, उसमें डालना और मिक्स करना है। ये बेहतरीन कब आपके लिए तैयार होगा और khushk khansi बिल्कुल दूर भाग जाएगी इससे। और इसके अलावा अगर आप चाहें तो पानी के अंदर अदरक और पुदीना भी डाल सकते हैं और इसी के साथ आपने शहद का भी इस्तेमाल करना है। और अदरक रेगुलर आप लोग चाय पीते हैं, करक टी जो होती है वो तो आप पीते ही हैं, ठीक है, हर घर में बनती है। करक टी जो चाय है, दूध वाली चाय है, दूध पत्ती है, उसके अंदर आप अदरक थोड़ी सी डाल दिया करें और अदरक से एक तो टेस्ट बनेगा, चाय बहुत ही ज़बरदस्त फ्लेवर वाली बनेगी और दूसरी तरफ से वो एक मेडिसिन का भी काम कर रही है, आपको फ़ायदा भी पहुंचा रही है, वो नुकसान भी नहीं देगी आपको, कोई नुकसान भी नहीं, साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। और बात करूं हल्दी की दोस्तों, हल्दी के भी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। हाँ, तरीके के साथ इस्तेमाल करेंगे तो फिर साइड इफ़ेक्ट नहीं है, खालिस हल्दी मिलेगी तो फिर साइड इफ़ेक्ट नहीं है। दोस्तों ये कहवा जब आप रेडी करेंगे, ये बेहतरीन कहवा है दोस्तों। दोस्तों आपको ये चीज़ माननी पड़ेगी कि आपके किचन का, आपके घर का किचन जो है बेहतरीन फार्मेसी है आपके लिए। वो क्यों कि अगर आपके किचन में दोस्तों मसाला जात वो खालिस होंगे तो आप देखें, आप किचन से खाना खाते हैं, यानी कि बीमारियों का जो इब्तिदा है ना वो आपके किचन से आती है। अब इन बीमारियों से छुटकारा भी आपने किचन से ही करना है। जो मसला आपके किचन से आया है उस मसले का सोल्यूशन भी आपके किचन में ही मौजूद है, लेकिन आप क्या है गौर नहीं करते। ठीक है डॉक्टर है ये, लेकिन ये कॉमन सी बीमारी दोस्तों, एक आम सी बीमारी होती है, ये khushk khansi, ये खांसियाँ हो गई हैं, ये एक नॉर्मल है बुखार वगैरह, ठीक है, ज़्यादा जब हो जाता है ठीक है डॉक्टर के पास जाएं, लेकिन जब नॉर्मल जब मसला होगा फिर आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है आपको। वो लोग तो आगे से इतनी ज़्यादा दवाइयाँ पूरी ढेर सारी थैला भर के दे देते हैं, भाई हमने इन दवाइयों को क्या कर रहे हैं, हमने इतनी दवाइयों को मेडिकल मेडिकल स्टोर हमने ओपन करना है क्या। खैर क्योंकि डॉक्टर के पास भी जाने से मैं थोड़ा सा रोक रहा हूँ आपको, क्योंकि देखें दोस्तों जो मसला आपके किचन से आया उस मसले को अब आपने हल भी अपने किचन से ही करना है, क्योंकि दुनिया की सबसे बेहतरीन फार्मेसी अगर है तो वो आपके घर का किचन है। दोस्तों आपने घर में खाना खाया, आप सुबह उठे नाश्ता किया, दिन को खाना खाया, रात को खाना खाया, आप सो गए।
अगली सुबह आप जब उठे तो आपके साथ कुछ प्रॉब्लम होगी, आप बीमार हो गए। ज़रूरी नहीं कि खांसी है या खुश्क खांसी है, कोई और मसला भी हो सकता है। दोस्तों वो मसला किधर से आया? वो मसला आपके किचन से आया। आप इस बात को, इस पॉइंट को नोट कर दें दोस्तों। दोस्तों आपके किचन में ऑयल खालिस नहीं है, मिलावट वाला है, आपकी शुगर ठीक नहीं है, चीनी यानी कि ठीक नहीं है, आपके पास मसाले जात ठीक नहीं है, आपके पास इवन बाकी जो चीज़ें हैं वो मिलावट शुदा केमिकल्स वाली वाली हैं, आपके पास दूध ठीक नहीं आ रहा है। तो जब आप किचन से ही, आपके किचन में जो प्रोडक्ट आ रही है वो ही खालिस नहीं होगी तो आप दोस्तों कैसे सेहतमंद रहेंगे? सबसे पहले आपने अपने किचन में मसाले जात, दूध, आपके पास इवन कुछ भी है ना, ऑयल हो गया, घी ऑयल, उसको आप बेहतर करें। जब ये चीज़ें आपके पास बेहतरीन और खालिस और अच्छी क्वालिटी की जब आएंगी, वहाँ से ज़ाहिर सी बात इंसान फिर खाना खाते हैं, हर घर में खाना बनता है, ठीक है। जब आप खाना खाएंगे तो आपको कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगी। जब आप प्रॉब्लम आएगी तो आप उसका सोल्यूशन फिर किचन से ही निकालें। आप देखें क्या मसला आया, आप अपना ऑयल चेंज करें, अपने मसालों को बेहतरीन करें। जब आपके मसाले किचन में दोस्तों बेहतरीन क्वालिटी के मसाले होंगे तो दोस्तों मसालों की अगर बात करूं, ये जस्ट मसाले नहीं है, ये एक बेहतरीन मेडिसिन्स हैं। ये कुमन पाउडर यानी कि ज़ीरा, धनिया, हल्दी, काली मिर्च, दालचीनी, लौंग, इलायची, दोस्तों अजवाइन, ये इतने बेहतरीन मेडिसिन्स हैं कि सोच है आपकी। सिर्फ आपने अपने किचन पे गौर करना है। आज से उम्मीद करता हूँ कि आप ये वीडियो देखने के बाद आपने डॉक्टरों की ढेर सारी दवाइयाँ घर पे नहीं जमा करनी है, बल्कि आपने अपने मसाले आपने बेहतरीन क्वालिटी के जहाँ पे रखने हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद लगती है तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप मेरे यूट्यूब चैनल पे न्यू हैं, हमारे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दें। अगर आप फेसबुक पे ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे Facebook Page को भी फॉलो लाइक कर दें। दोस्तों अगर आप Tiktok पे ये वीडियो देख रहे हैं तो Tiktok चैनल, मेरे Tiktok अकाउंट को भी आप फॉलो कर दें। दोस्तों अगर आपका कुछ कमेंट्स है तो कमेंट्स ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों आज की वीडियो में हमने सीखा कि अगर हमको खांसी अगर हो जाए तो उसको इलाज हम कैसे करें, ना कि डॉक्टर के पास भागें, ढेर सारी दवाइयाँ हम उठा के ले आएँ, पूरा एक थैला भर के ले आएँ। उसका इलाज आप अपने नॉर्मल जो मसले हैं ना, उसका मसला आप अपने किचन में भी कर सकते हैं। दोस्तों इस उम्मीद के साथ हमें इजाज़त दें कि इंशाअल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट किसी और वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, ढेर सारी दुआ में याद रखिएगा हमें। खुश रहें, आबाद रहें। अस्सलाम वालेकुम, पाकिस्तान जिंदाबाद।